Do_Purush_kushti karen संग ठाड़ी 6 नार, आंखें 2004 हैं, मन में करो विचार। जय श्री राम मित्रों, स्वागत है आप सबका Adarsh dharam sanatan dharam YouTube channel पर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में। आज का प्रश्न है श्रीमान बाबूलाल वैष्णव जी का। उन्होंने इस पहेली के माध्यम से बहुत सुंदर प्रसंग का प्रश्न किया है। तो बाबूलाल जी की पहेली का उत्तर करें उसके पूर्व आप लोगों से एक अपील है कि अगर आपको यहाँ प्रसारित होने वाले वीडियो, प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम इत्यादि पसंद आते हैं तो कृपया ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर अवश्य कीजिए। और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों की ज्यादा से ज्यादा संख्या बल देखकर हम लोग और प्रोत्साहित होते हैं। मित्र बाबूलाल, आपकी पहेली अच्छी है, किंतु मेरे विचार से इसमें एक कमी है जिसके सुधार के पश्चात आपकी पहेली कुछ ऐसे बनेगी कि Do_Purush_kushti karen, Do_Purush_kushti karen, पास खड़ी 6 नार, 2014 नयन भक्तों करहु विचार, 2014 नयन भक्तों करहु विचार। आपने अपनी पहेली में जो प्रश्न लिया है वो वृंदावन में भगवान श्री कृष्ण अपने बाल सखाओं के साथ गेंद खेल रहे होते थे और जब भी बालक रूपी भगवान कृष्ण को सुबह नंद बाबा के पास आए ग्वालों की बात ध्यान में आ जाती है, जिसमें सभी शिकायत लाए थे कि काली दह में पानी पीने से उनके पशुओं की मृत्यु हो जाती है। जिसमें सभी की शिकायत सुनकर के ये भी सुना था कि वो उसमें कालिया_नाग है जिसके 1000 फन हैं और उसकी सांसों से, फुफकार से जो विष निकलता है, जिसकी वजह से यमुना जी का पानी पूरी तरह से विषैला हो गया है, दूषित हो गया है। तो जो पशु उस जगह का पानी पी लेता है मर जाता है। ग्वालों के बहुत सारे पशुओं की रक्षा करने के हेतु अपने मन में विचार करते हुए भगवान कृष्ण इन्हीं विचारों में खोए हुए थे, खेलते जा रहे थे। अब इस समस्या का समाधान कैसे किया जाए, इसके समाधान के लिए उन्होंने तुरंत ही कृष्ण ने गेंद को उल्टी दिशा में फेंक दिया, अर्थात गेंद काली दह में गिर गई।
श्री कृष्ण जी गेंद को ढूंढने के बहाने से उस काली दह में कूद पड़ते हैं और फिर उसके नाग के पास पहुंचकर नागराज और भगवान कृष्ण का भयंकर युद्ध कुश्ती होती है। तो कालिया के विष का भगवान के ऊपर क्या प्रभाव होता और अंत में भगवान उसके 1000 फनों को नाथ देते हैं। नाथने का मतलब होता है, देखा होगा आप लोगों ने, गाय, भैंस, बैल और ऊंट, इन सब के नाक के अंदर छेद करके और उसमें एक रस्सी सी पहना दी जाती, कहते हैं इसके नाथ डाल दिया। तो उसी तरह से नाथने का मतलब होता है किसी जानवर की नाक में नकेल डालना, मीन्स उसको अपने बस में कर लेना, अधीन कर लेना। भगवान कृष्ण त्रिलोक के पहले शख्स हैं जिन्होंने भैंस, बैल, ऊंट की तरह एक भयंकर 1000 फन वाले, 1000 मुख वाले नाग के सभी फन में उसकी पूंछ से ही नाथ दिया था। एक एक करके सभी फन सिल दिए थे, बंद कर दिए थे और फिर उसके फनों के ऊपर नृत्य किया था। उस समय नागराज की 6 पत्नियां नागिन भगवान की विनती करती हैं और अपने पति की जान की भिक्षा मांगती हैं। भगवान कृष्ण तो हैं ही दीनानाथ, कृपा सिंधु। उनकी यह विनती जो संस्कृत के श्लोक हैं, जिसको भक्त सूरदास ने बहुत ही सुंदर पद में बताया है, वो कुछ ऐसे हैं कि दीनन दुख हरन देव भक्तन हितकारी, दीनन दुख हरन देव, दीनन दुख हरन देव भक्तन हितकारी, दीनन दुख हरन देव भक्तन हितकारी। अजामी लगी ब्याध, अजामी लगी ब्याध, इसमें कहो कौन साध, इसमें कहो कौन साध। पक्षी को पद पढ़ात, पक्षी को पद पढ़ात, गणिका से तारी। दीनन दुख हरन देव, दीनन दुख हरन देव भक्तन हितकारी। ध्रुव के सर छत्र देत, ध्रुव के सर छत्र देत, प्रहलाद को उबार लेत। ध्रुव के सर छत्र देत, प्रहलाद को उबार लेत। भक्त हेतु बांध्यो सेतु, भक्त हेतु बांध्यो सेतु, लंकपुरी जारी।
दीनन दुख हरन देव, दीनन दुख हरन देव, भक्तन हितकारी, दीनन दुख हरन। गज को जब ग्राह ग्रस्यो, गज को जब ग्राह ग्रस्यो, फिर उसने यह नाम जप्यो, फिर उसने ही यह नाम जप्यो, गोविंद गोपाल हे कृष्ण पुकारी, दीनन दुख हरण देव, दीनन दुख हरण देव, संतन हितकारी। कितने हरि आए गए, कितने हरि आए गए, बसनन आरूढ़ भये। सूरदास द्वार ठाड़ो, सूरदास द्वार ठाड़ो, आंधरो भिखारी, दीनन दुख हरण देव, भक्तन हितकारी, दीनन दुख हरण देव, भक्तन हितकारी। भगवान कृष्ण प्रसन्न होकर कालिया की जान बख्श देते हैं, उसका वध न करके उसको वृंदावन छोड़कर चले जाने का आदेश करते हैं और यमुना को विष मुक्त कर देते हैं। तो आपकी पहेली में नागराज और भगवान कृष्ण को दो पुरुष कुश्ती लड़ते हुए बताया गया है। कालिया नाग के 1000 फन की 2000 आंखें, भगवान कृष्ण की 2 आंखें और 6 नागिनों की 12 आंखें, कुल मिलाकर 2014 नयन आंखें हैं। और यही आपकी पहेली का सही उत्तर है। उम्मीद करता हूं कि आपकी शंका का समाधान हो गया होगा। अस्तु, जय श्री कृष्ण।